काला पहाड़। काला पहाड़ सुनते ही हमारे दिमाग में आता है कि कोई हिल पहाड़ के बारे में बात होने। जब मैं सबसे पहले काला पहाड़ सुनी तो मेरे को भी यही लगा, लेकिन ऐसा नहीं है। काला पहाड़ यहाँ पहाड़ के बारे में नहीं, किसी सल्तनत के जनरल के बारे में बात हो रही है। तो चलिए जानते हैं कौन था काला पहाड़। काला पहाड़ या काला पहाड़ बंगाल सल्तनत का एक मुस्लिम जनरल था, जो कर्रानी राजवंश के शासन में था, जिसका उल्लेख मुगल साम्राज्य के रिकॉर्ड में भी किया गया है, जिसने कोणार्क मंदिर को तोड़ने के लिए अपनी सेना के साथ पूरे जगन्नाथ मंदिर पर हमला किया था। उनका मूल नाम काला चंद राय था, जो एक पवित्र वैष्णव ब्राह्मण थे। बाद में उन्हें सुल्तान की बेटी गुलनाज से प्यार हो गया और उन्होंने शादी के लिए इस्लाम धर्म अपना लिया। उन्हें मुस्लिम जनरल कहा जाता था, जिसके आदेश के तहत गुवाहाटी, असम के कामाख्या मंदिर को तोड़ दिया गया और नष्ट कर दिया गया। लेकिन कुछ इतिहासकार इस बात पर बहस करते हैं कि यह काला पहाड़ और उनकी सेना नहीं थी, बल्कि चौदह से 1506 ईस्वी के दौरान हुसैन शाह थे। वे सूर्य मंदिर कोणार्क के आंशिक विनाश से भी कुख्यात हैं। हालाँकि जनरल काला पहाड़ और उनकी सेना केवल पूरी तरह से जिम्मेदार नहीं हो सकते थे। अन्य ग्रंथों में कहा गया है, पंद्रहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के बीच मुस्लिम सेनाओं द्वारा मंदिर के कई बार नष्ट किया गया था। काला पहाड़ के छापे का वर्णन करने वाले इस्लामी ग्रंथों में 1565 में मंदिर को नष्ट करने के लिए उनकी सेना के पहले प्रयास का उल्लेख है, लेकिन वे असफल थे। उन्होंने केवल मामूली क्षति पहुंचाई थी और तांबे की कलश को ले गए। सैन्य अभियान। जैसा कि सुजान भट्टाचार्य ने बताया, कलिंग यानी उड़ीसा के हिंदू राजा मुकुंद देव मुगल सम्राट अकबर के सहयोगी और बंगाल के सुल्तान के दुश्मन थे। गजपति और सुल्तान के बीच दो युद्ध हुआ। पहला वह जीत गया, दूसरा वह हार गया। काला पहाड़ ने दोनों लड़ाइयों में हिस्सा लिया, लेकिन दोनों तरफ़ से। पहले युद्ध में वे बंगाल के स्वतंत्र हिंदू साम्राज्य कलिंग और भूरी श्रेष्ठ के संयुक्त सेना के सर्वोच्च सेनापति थे। इसके बाद उसने बंगाल की राजकुमारी, बंगाल के सुल्तान सुलेमान कर्रानी की बेटी गुलनाज से शादी के बाद अपना विश्वास यानी धर्म बदल दिया। धर्म में परिवर्तन सुल्तान द्वारा निर्धारित पूर्व विवाह शर्त था और काला पहाड़ नाम से विख्यात हुआ। बंगाल सल्तनत सेना के सेनापति काला पहाड़ था, जिसने दूसरे युद्ध के बाद पंद्रह में राज्य के प्रमुख शहरों और धार्मिक स्थानों को नष्ट कर दिया, जो कि उड़ीसा के समकालीन भारतीय राज्य का निर्माण करते हैं।
बांग्लादेश के राष्ट्रीय विश्वकोश में शमसुद्दीन अहमद के अनुसार सुल्तान सुलेमान ने अपने बेटे बायजीद और जनरल काला पहाड़ उर्फ़ राजू की कमान के तहत अपनी सल्तनत का विस्तार करने के लिए उड़ीसा में अपनी सेना भेजी। उन्होंने राजा मुकुंद देव को हराया और मार डाला। सामान्य काला पहाड़ ने इसे अधीन करने के लिए एक दल को राज्य में गहराई तक ले गया। कोणार्क सूर्य मंदिर। काला पहाड़ को बार बार होने वाले हमलाओं और कोणार्क सूर्य मंदिर के नुकसान से जोड़ा गया है। वह बंगाल के सुल्तान सुलेमान खान कररानी के सेनापति था। शेख कबीर बतानी के अफसान ए शाहन के अनुसार एक, वह एक बातिनी अफगान था। उड़ीसा के इतिहास के अनुसार काला पहाड़ ने पंद्रह में उड़ीसा पर आक्रमण किया। उसने कोणार्क सूर्य मंदिर, साथ ही साथ उड़ीसा के कई हिंदू मंदिर को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। पुरी जगन्नाथ मंदिर की मदला पंजी बताती हैं कि कैसे काला पहाड़ ने पंद्रह ईस्वी में उड़ीसा पर हमला किया था। काला पहाड़ ने अन्य युद्धों में सल्तनत सेना का नेतृत्व किया। शमसुद्दीन अहमद के अनुसार कोच राजा द्वारा सल्तनत पर हमला करने के बाद उसने कूच बिहार सेना से लड़ाई लड़ी थी। अहमद बताते हैं, उसने सुखल ध्वज को अभिभूत कर दिया, उसने बंदी बना लिया और फिर कूच बिहार की राजधानी को घेर लिया। हालाँकि मुगल सेनाओं के हमले के डर से सुल्तान सुलेमान करारी ने काला पहाड़ को कूच बिहार से वापस लेने का आदेश दिया और फिर कूच बिहार में सुखल ध्वज को वापस सत्ता में बहाल कर दिया। 1575 में सुल्तान के बेटे बायजीद की विश्वासघाती रूप से हत्या कर दी गई थी। जुनैद, कोतलू खान और काला पहाड़ जैसे अफगान नेताओं ने कहा, अहमद ने दाऊद कर्रानी की आसपास रैली की जो बंगाल सल्तनत के सिंहासन पर चढ़ गए। दाऊद और उसके समर्थन को जुलाई 1576 में राजमहल में पराजित किया गया था। काला पहाड़ या अंग्रेजी में बोले तो ब्लैक माउंटेन शब्द का अर्थ बंगाल, पूर्व और पूर्वोत्तर भारत में हिंदू आबादी के बीच आइकोनोक्लास्ट है। बंगाली मुसलमानों और उपमहाद्वीप के पूर्वी हिस्से के अनुसार मुसलमान के खिलाफ भी इसका अपमानजनक रूप से इस्तेमाल किया गया है। मार्च 2021 में भारतीय गृह मंत्री अमित शाह ने एआईयूडीएफ नेता बदरुद्दीन अजमल को काला पहाड़ और घुसपैठिए के रूप में संदर्भित किया है। काला पहाड़ के बारे में आप सभी को पता चल गया कि काला पहाड़ कौन था। Thanks for watching.